गुड़ मॉर्निंग अभीबडी वेलकम टू आबर चैनल आज की इस वीडियो में मैं रेजा आप सब को मांट एवरेस्ट फैक्ट इलफर्मेशन मतलब मांट एवरेस्ट के बारे में महत्पुन जनकारिया बताने जा रहा हूँ आप सब से रिक्वेश्ट है कि वीडियो को पूरा देख और वीडियो अच्छी लगे ते वीडियो को लाइक सेर भी जरूर करें तो आई ये शुरू करते हैं इस वीडियो में मांट एवरेस्ट के बारे में कुछ महत्पुन जनकारिया मांट एवरेस्ट या एवरेस्ट परवत तिबत की सीमा पर नेपाल में इस्थित हैं नेपाल एक देश है जहां मांट एवरेस्ट या दुनिया का सबसे उचा परवत है इसके पहले एवरेस्ट परवत महालंगूर में इस्थित है या अंतराश्टे सीमा पर चीन के छेतर बाली तिबत का एक भाग है जहां बुर्जिमान है इसको पहले पीक एक्स भी के नाम से जाना जाता था 18-56 में भारत के महान त्रिकोन मित्य सरवत्तों में इवरेस्ट की उचाई जोकी 8,008-40 मिटर यानी की 29,002 फित तक थी पहली बार परकासित किया गया 18-50 में कंचन जंगा को सबसे ज्यादा उचा परवत माना जाता था और अब यह दुनिया की तीसरी सबसे उची चोटी है इसकी उचाई 8,005-86 मिटर अर्थार्थ 28,001-79 फित है इसके आसपास की परवत चोटिया भी बहुत उची होने की वजह से माउंट एवरेस्ट की उचाई का पता लगाने में थोड़ी बहुत परिशानी बग्यानिकों को भी हुई थी आईए अभी आप सब को बतला दू कि इसकी कुछ परमख विस्ताय इस परकार है इसकी उचाई समुंदर तल से 8,008-48 मिटर की दूरी पर है अर्थार्था लगभग 29,000-29 फित उचा है पज्यानिकों ने अपने एक सोध में पाया है कि इसकी उचाई हर साल 2 सेंटी मीटर बढ़ती जा रही है और भी इसकी विस्ताय इस परकार की है मांट एवरेष्ट की पास की पहली चोटी लहोज से की उचाई 8,005-16 मिटर अर्थाथ 27,009-40 फित है वही दूसरी चोटी नपूल से की उचाई 7,008-55 मिटर अथार्थ लगभग 27,007-73 फित है और तीसरी परवत चोटी जिसका नाम चंगत से है उसकी उचाई 7,005-80 मिटर यानि की 24,008-70 फित है नेपाल में इसको सगरमाथा के नाम से पुकारा जाता है इसका नाम करण उनेश से तीस में नेपाल की इतिहासकार बाबुराम अचारिया ने दिया था संस्कृत में एवरेष्ट परवत को देवगीरी कहा जाता है विसालता की वजह से इसे विश्वा का मुकट भी कहा जाता है यह दुनिया के साथ भी अजूबे में से एक अजूबा है दोस्तो इसी तरह का मौंट एवरेष्ट के बारे में कुछ जनकारिया लेकर मैं दूसरी विडियो में जरूर आऊँगा आज किस विडियो से मेरे जाब सबसे इजाज़ा चाहता हूँ अगर आपको इमेजिंग फैक्स एबाउट मांट एवरेष्ट के बारे में जनकारी अच्छी लगी है तो इसे अपने दोस्तों के साथ भी सेर करें हमारे अगले विडियो पराप्त करने के लिए हमें सस्क्राइब चरूर करें और अपने सुजाओ हमें कमेंट के मत धिम सके थैंक्यू भी